Good evening friends, welcome to our channel Advocate Unplugged. Guys, आज हम बात करेंगे order one of the code of civil procedure 1908। Guys, इसके ऊपर हम एक वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं जिसमें हमने डिस्कस किया था कि कौन प्लेंटिफ हो सकते हैं, कौन डिफेंडेंट हो सकता है, किसको एज अ प्लेंटिफ ज्वाइन किया जा सकता है, किसको एज अ डिफेंडेंट ज्वाइन किया जा सकता है, कोर्ट कब सेपरेट ट्रायल के लिए कह सकता है। और गाइस, हमने इसके रूल 8 में डिस्कस किया था कि रिप्रेजेंटेटिव सूट क्या होता है, कैसे रिप्रेजेंटेटिव सूट फाइल किया जाता है। गाइस, आज हम इससे आगे चलेंगे और हम बात करेंगे रूल 8 ए के बारे में। गाइस, रूल 8 ए कहता है power of the court to permit a person और body of persons to present opinion और to take part in the proceeding. यानी ये कोर्ट कहता है कि कोर्ट के पास पावर है किसी भी पर्सन या बॉडी ऑफ पर्सन्स को कोई भी अपना ओपिनियन देने के लिए या जो है वह जो है पार्टिसिपेट करे प्रोसीडिंग के अंदर पार्टिसिपेट करने की। तो गाइज, रूल कहता है while trying a suit the court may if satisfied that a person और body of person is interested in any question of law which is directly और substantially substantially in issue substantially in issue in the suit and that it is necessary in the public interest to allow that person or body of persons to present his or its opinion on that question of law. Guys, basically यह कहता है कि अगर मान लो जब कोई सूट चल रहा है, अगर कोई पर्सन या बॉडी ऑफ पर्सन जो हैं वह जो है इंटरेस्टेड हैं किसी क्वेश्चन ऑफ लॉ के अंदर जो कि डायरेक्टली और सब्सटेंशियली इशू है बिटवीन द, अगर मान लो कोई केस चल रहा है उसके अंदर, तो जो है कोर्ट जो है उनको जो है पार्टी बना सकता है अगर वह क्वेश्चन जो है पब्लिक इंटरेस्ट के अंदर हो, और उनको परस्पर परमिट कर सकता है court to become a party और उनका ओपिनियन जो है ले सकता है गाइज कोर्ट, और जिस तरीके से कोर्ट स्पेसिफाई करे। गाइज बेसिकली इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। सपोज करिए एक सोसाइटी है जिसमें जो है हज़ारों फ्लैट्स हैं। तो गाइज़ क्या हुआ कि नीचे वाले ने जो है अपना मकान जो है उसका जो छज्जा है उसने थोड़ा सा उसको आगे निकाल के उस पर लेंटर डालने की कोशिश की, तो ऊपर फर्स्ट फ्लोर वाले ने उसके ऊपर केस कर दिया। तो गाइज़ अब बेसिकली क्वेश्चन यह आता है कि क्या वह यह काम कर सकता है या नहीं कर सकता। बेसिकली गाइज़ जितने और भी लोग हैं वह भी इस बात को जानना चाहेंगे, जो कि जितनी पार्टीज़ हैं वहाँ पे जितने भी लोग रहते हैं, क्योंकि उसमें भी फ्लोर वाइज जो है मकान बने हुए हैं। तो गाइज़ अब क्वेश्चन यह आता है कि क्या वह छज्जा डाल सकते हैं। जैसे तो बेसिकली इसको अप्रोप्रिएट बताने के लिए कौन बता, वही बता सकती है जिसने यह सोसाइटी बनाई होगी। जैसे कि मान लो सब दिल्ली में रहते हैं, अगर मान लो डीडीए ने वह फ्लैट्स बनाए हैं तो डीडीए जो है इस क्वेश्चन ऑफ लॉ को बता सकता है कि भाई वेदर वो छज्जा निकाल सकते हैं या नहीं निकाल सकते। तो गाइज इस केस में जो है कोर्ट जो है डीडीए को अलाउ अलाउ कर सकता है पार्टी बनने के लिए, क्योंकि यह जो है सब्सटेंशियल क्वेश्चन जो क्वेश्चन ऑफ लॉ है उसको जो बेसिकली जो क्वेश्चन है क्वेश्चन ऑफ लॉ है उसको डिसाइड करने में मदद करेगा और वह जो है पब्लिक इंटरेस्ट में भी है। तो गाइज़ इस तरीके से अगर मान लो कोई पार्टी है तो कोर्ट उसको अलाउ कर सकती है अपना ओपिनियन देने के लिए, बताने के लिए कि क्या जो है कंडीशन है, क्या वह इस तरीके से छज्जा निकाल सकता है या नहीं निकाल सकता। तो कोर्ट जो है बेसिकली किसी भी पार्टी को अगर मान लो वह इंटरेस्टेड है तो वह उसको जो है पार्टी बना सकती है। गाइज़ अब हम बात करते हैं रूल नाइन के बारे में, जो कि रिलेटेड है मिस जॉइंडर एंड नॉन जॉइंडर से। गाइज बेसिकली मिस जॉइंडर जो होता है वह होता है improper joining of the plaintiff और अ डिफेंडेंट, यानी कि हमने कोई आदमी को प्लेंटिफ ज्वाइन कर लिया जो कि नहीं होने चाहिए थे, या डिफेंडेंट ज्वाइन कर लिया जो कि नहीं होने चाहिए थे। बेसिकली मतलब यह है कि अगर मान लो सेम कॉज ऑफ एक्शन नहीं है और हमने उन पार्टीज़ को ज्वाइन कर लिया तो गाइज यह मिस जॉइंडर ऑफ पार्टीज़ हो जाएगा। गाइज इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज़ करिए हम जो है जहाँ पर रहते हैं, हमने अपने एक पड़ोसी पे केस करना है क्योंकि उससे हमें पैसे लेने हैं। सपोज़ करो हमने उससे पाँच लाख रुपए लेने हैं और दूसरा जो है एक पड़ोसी हमारे जो घर के गेट पे गाड़ी खड़ी कर जाता है तो हमने उसके खिलाफ केस करना है, तो हम दोनों को एक साथ जो है ज्वाइन नहीं कर सकते क्योंकि कॉज ऑफ एक्शन जो है सेम नहीं है। अगर मान लो हम दोनों को पार्टी बना के एक ही केस फाइल कर देंगे तो यह मिस जॉइंडर ऑफ पार्टीज़ हो जाएगा। गाइज अब बात करते हैं non joinder of parties. Non joinder of parties का मतलब ये हो गया कि हमने उन पार्टी को ज्वाइन ही नहीं किया जिनको कि ज्वाइन करना चाहिए था। गाइज बेसिकली दो तरीके की पार्टीज़ होती हैं, एक तो प्रॉपर पार्टीज़ होती हैं और एक जो है नेसेसरी पार्टीज़ होती हैं। गाइज नेसेसरी पार्टी वो होती है जिसके बिना जो है कोर्ट जो है डिसाइड ही नहीं कर सकता केस को, यानी कि राइट्स जो हैं उसकी इफेक्ट हो रही हैं और उसका जो पार्टी होना नेसेसरी है। और गाइज प्रॉपर पार्टीज़ वह पार्टी होती हैं कि जिनकी हेल्प के बिना जो है कोर्ट जो है इफेक्टिवली और कम्प्लीटली जो है केस को डिसाइड नहीं कर सकता। बेसिकली केस तो डिसाइड हो जाएगा, राइट्स तो सर्टेन हो जाएंगे, लेकिन वह जो पार्टी है वह होना भी जरूरी है। गाइस इसको सपोज करिए एक एग्जांपल से समझते हैं। सपोज करिए ए मकान बना रहा है और बी के मकान में उसकी वजह से डैमेज हो रहा है, तो गाइज अगर मान लीजिए बी जो है उसके खिलाफ केस करेगा, ए के खिलाफ केस करेगा, तो ए तो इसमें नेसेसरी पार्टी है। और गाइज मान लो उसने कंप्लेंट की कि ये अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन है, तो उसकी एक्सटेंट जो है पता करने के लिए कितनी है, वह वहाँ की जो लोकल अथॉरिटी है, जैसे दिल्ली में म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन दिल्ली है, वह बताएगी कि उसने कितनी एक्सटेंट तक अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन की है। तो गाइज बेसिकली एमसीडी जो है इसके अंदर जो है प्रॉपर पार्टी होगी। तो गाइज अब हम बात करते हैं रूल नाइन क्या कहता है। गाइज रूल नाइन कहता है no suit, no suit shall be defeated by reasons of the misjoinder और non joinder of the parties. यानी कि यह कहता है कोई भी सूट जो है ख़त्म नहीं हो जाएगा मिस जॉइंडर और नॉन जॉइंडर ऑफ पार्टीज से। यानी कि अगर कोई आपने मिस जॉइंडर कर दिया, नॉन जॉइंडर कर दिया पार्टीज़ का, तो सूट ख़त्म नहीं होगा। And the court may in every suit deal with the matter in controversy so far as regards to the rights and interest of the parties actually before it. तो गाइस ये कह रहा है कि अगर आपने मिस जॉइंडर नॉन जॉइंडर हो गया है पार्टी का, तब भी जो है कोर्ट जो है केस को डिसमिस नहीं करेगा, और अगर राइट जो पार्टीज़ उसके अंदर हैं उनकी राइट्स एंड इंटरेस्ट को वह जो है डिसाइड कर देगा। गाइस बेसिकली इसमें एक प्रोविजो भी दी हुई है, वह कहती है provided that nothing in the suit shall apply to non joinder of a necessary party. Guys यह कहती है कि मान लो अगर प्रॉपर्टी जो नेसेसरी पार्टी है जिसकी अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो यह रूल उस पर एप्लीकेबल नहीं है। बेसिकली अगर आपने नेसेसरी पार्टी को ज्वाइन नहीं किया तो आपको नेसेसरी पार्टी को ज्वाइन करना पड़ेगा, बिना उसके जो है केस जो है डिसाइड नहीं हो सकता। अदरवाइज मिस जॉइंडर और नॉन जॉइंडर की वजह से जो है सूट जो है डिफीट नहीं होगा, यानी कि सूट जो है ख़त्म नहीं होगा। गाइज अब हम बात करते हैं रूल टेन के बारे में। गाइज अगर आप प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हैं तो आपने कई बार सुना होगा कि वन टेन की एप्लीकेशन लगी है। बेसिकली वन टेन क्या होता है Addition के लिए होती है प्लेंटिफ के या डिफेंडेंट को ऐड करने के लिए एप्लीकेशन जो कोर्ट में लगाते हैं 110 की एप्लीकेशन होती है। और ये आए दिन कॉमन आपको सुनने में मिलती होगी कि 110 की एप्लीकेशन लगी है। तो गाइज़ हम हम इस रूल 10 के बारे में बात करते हैं। रूल 10 बात करता है suit in the name of wrong plaintiff, यानी कि सूट जो है अगर किसी रॉन्ग प्लेंटिफ के नाम पर है। इसका सब रूल वन कहता है where a suit has been instituted in the name of the wrong person as plaintiff, यानी कि अगर मान लो कोई सूट जो है चल गया किसी रॉन्ग पर्सन जो कि कोई गलत आदमी के, जो कि जो कि प्लेंटिफ से, और जहाँ पर डाउट है कि whether it has been institute in the name of a right plaintiff, या कि जहाँ पर डाउट है कि जो प्लेंटिफ जो है वह जो राइट प्लेंटिफ है उसके ना उसके नाम पे केस चल रहा है या नहीं चल रहा है। बेसिकली अगर कोई रॉन्ग प्लेंटिफ के बारे में केस हो गया, नहीं रॉन्ग रॉन्ग पर्सन जो है एज अ प्लेंटिफ हो गया, या डाउट है कि राइट पर्सन जो है प्लेंटिफ है या नहीं है, तो the court may at any stage of the suit, यानी कि कोर्ट जो है किसी भी स्टेज में सूट की इफ़ सेटिस्फाइड, अगर उसको लगता है that the suit has been instituted through a bonafide mistake, कि कोर्ट को लगता है कि जो स्टूट जो केस जो फाइल हुआ है वह जेन्युइन मिस्टेक से हुआ है, बोनाफाइड मिस्टेक थी इस वजह से हुआ है, and that it is necessary for determining of a real matter in dispute, so to do order any person to be substituted और added as a plaintiff upon such term as as the court thinks fit. Guys ये कहता है कि अगर मान लो कोर्ट को लगता है कि बोनाफाइड रीजन की वजह से जो है वह सूट जो है किसी रॉन्ग प्लेंटिफ के नाम पे चल गया है, तो कोर्ट जो है उसको नाम को सब्सटीट्यूट करने की या किसी को plaintiff as a plaintiff add कर ऐड करने की जो है टर्म्स और कंडीशंस पे जैसी कोर्ट को लगेगी वह अलाउ कर देगा। गाइस सपोज करिए मान लीजिए केस था, वह पार्टनरशिप फर्म के खिलाफ केस था। गाइस उसने जो है केस जो फाइल कर दिया उस इंडिविजुअल जो पार्टनर पार्टनरशिप के अंदर कंपनी थी, कंपनी क्योंकि पार्टनरशिप में तो जॉइंट और सेवरल लाइबल होते हैं। सपोज करिए कोई कंपनी थी, कंपनी के खिलाफ केस होना था और उसमें जो है किसी आदमी ने जो है बोनाफाइडली जो है वह केस जो है उसका जो डायरेक्टर है उसके खिलाफ फाइल कर दिया। तो गाइज़ यह जो है इसमें रॉन्ग पर्सन के खिलाफ केस फाइल हो गया। तो कोर्ट जो है अगर कोर्ट को लगता है कि बोनाफाइड रीज़न से या जेन्युइन रीज़न था इस वजह से, तो ये तो पार्टी को सब्सटीट्यूट या ऐड और डिलीट करने की गाइज़ कोर्ट जो है परमिशन दे सकता है। गाइज़ इसका सब रूल टू जो है रूल टेन का, वह कहता है कोर्ट में स्ट्राइक आउट और ऐड पार्टीज़, यानी कि कोर्ट जो है पार्टीज़ को मान लो जो हैं उसको कम भी कर सकती है और उसमें पार्टीज़ को जोड़ भी सकती है। तो गाइज ये कहता है the court may at any stage of the proceeding either upon और without the application of either और without the application of either party and on such terms as may appear to the court to be just, order that the name of any party improperly joined, whether as a plaintiff or a defendant, be struck out, and that the name of any person who ought to have been joined, whether as a plaintiff or defendant, or whose presence before the court may be necessary in order to enable the court effectually and completely to adjudicate upon the upon and settle all the questions involved in the suit be added. Guys basically कहता है the court may at any stage of the proceeding either upon और विदाउट एन, यानी कि बेसिकली कहता है अगर मान लो कोर्ट को लगता है कि कोई आदमी जो है अपनी या तो अपने आप या।
एप्लीकेशन मूव की है किसी पार्टी ने तो उसके ऊपर जो टर्म्स एंड कंडीशन कोर्ट को लगती हैं ऑर्डर कर सकती है कि किसी भी पार्टी को जो कि इम्प्रॉपरली ज्वाइन हुई है उसका नाम डिलीट कर दे, या जो है कोर्ट जो है किसी पार्ट अलाउ कर सकती है कि जो आदमी को ज्वाइन करना है एज अ प्लेंटिफ और डिफेंडेंट उसको जो है ज्वाइन करा सकती है। तो गाइज़ अब बात करते हैं हम sub rule three of order, sub rule three of rule ten. Guys sub rule three कहता है no person shall be added as a plaintiff suing without a next friend और as a next friend of a plaintiff under any disability without his consent. Guys ये कहते हैं कि आपको किसी भी पार्टी, कोई भी आप जो है एज अ प्लेंटिफ ऐड नहीं कर सकते उस पार्टी को जो कि अंडर डिसेबिलिटी, यानी डिसेबिलिटी का मतलब हो गया जैसे कि या तो वह माइनर है या कोई ल्यूनेटिक है, तो जो उसका जो नेक्स्ट फ्रेंड जो है बेसिकली अगर उसकी परमिशन के बिना जो है आप जो है उसको प्लेंटिफ नहीं बना सकते। गाइज रूल टेन का सब रूल फोर बात करता है where defendant added plaint is to be amended, यानी कि अगर मान लो कभी डिफेंड, जैसे कि मान लो डिफेंडेंट डिफेंडेंट ऐड हुआ तो जो है प्लेंट को अमेंड करना पड़ेगा। गाइस बेसिकली कहता है where defendant is added the plaintiff shall unless the court otherwise direct be amended in such manner as may be necessary. Guys इसको बेसिकली यहीं तक समझते हैं। ये कहता है कि जब भी कोई डिफेंडेंट जो है ऐड होता है, वेयर डिफेंडेंट ऐड किया द प्लेंटिफ शैल, तो प्लेंटिफ क्या करेगा, अमेंड करेगा प्लेंट को, जैसे कि मैं जिस मैनर में, जिस मैनर में एज मे बी नेसेसरी, जो कि जैसा नेसेसरी हो, और जो अमेंडेड जो है, अमेंडेड जो प्लेंट है, अमेंडेड जो प्लेंट है उसकी copy of, copy of the summons and the plaint shall be served on the new defendant. तो जो अमेंडेड कॉपी है वह जो है सर्व करेगा प्लेंट की, सर्व प्लेंट, प्लेंट की जो कॉपी है वह सर्व करेगा डिफेंडेंट, न्यू डिफेंडेंट, और अगर कोर्ट को ठीक लगता है तो ओरिजिनल डिफेंडेंट को भी। गाइस बेसिकली बात करते हैं कॉपी अदर, और इसमें जो लिखा unless the court otherwise direct. Guys ये बेसिकली मेन रूल तो ये होगा कि जब भी अमेंडमेंट होगी तो अमेंड करने के बाद जो है अगर आपने प्लेंट को अमेंड किया तो उसकी कॉपी जो है आप सप्लाई करेंगे, एक तो जो नई पार्टी ऐड की है उसको और जो दूसरी पार्टी है उसको। और अगर मान लो अनलेस द कोर्ट अदरवाइज, अगर मान लो कोर्ट नहीं डायरेक्ट को, अगर कोर्ट कोई और डायरेक्शन देता है, कोर्ट कहता है सपोज करो नहीं ज़रूरत है, तो कोर्ट जो है उसको कहेगा नहीं। तो जो बेसिकली रूल है वह यही कहता है कि जब भी आप अमेंड करोगे प्लेंट को तब आप जो है उसकी कॉपी सप्लाई करोगे नया डिफेंडेंट जो आपने ऐड किया है उसको, और जो पहले से डिफेंडेंट था उसको अमेंडेड प्लेंट की जो कॉपी है वह आप उसको सप्लाई करेंगे। गाइज अब इसका जो सब रूल फाइव है वह बात करता है subject to the provisions of Indian Limitation Act 1877 section 22 the proceeding as against any person added as defendant shall be deemed to have begun only on the service of the summons. Guys basically ये बात करता है कि मान लीजिए सपोज करिए कोई केस चला आ रहा था और केस चले आने के बाद क्या हुआ, केस में आपको कोई पार्टी ऐड की, तो जो पार्टी आप ऐड करेंगे वह जो है जिस दिन उसको सम्मन सर्व होंगे उस दिन से जो है माना जाएगा कि उसके खिलाफ जो है केस जो इंस्टीट्यूट हुआ है और लिमिटेशन पीरियड उसका उस दिन से काउंट होगा, ना कि जिस दिन कोर्ट में केस फाइल हुआ था। सपोज करिए मान लीजिए कोई केस फाइल हुआ 2010 में और कोई पार्टी जो है उसमें ऐड की गई 2012 के अंदर, तो उसका जो लिमिटेशन पीरियड जो है 2012 से काउंट होगा। अगर मान लो उसका सपोज करिए उस केस का जो लिमिटेशन जो है 2011 में ख़त्म हो रहा था, तो उसका जो केस है वह लिमिटेशन से बाहर होगा। तो बेसिकली इसका कहना यही है कि जब भी आप अमेंड करेंगे या जिस भी पार्टी को आप जो है फ्रेश जो पार्टी जो है जो बनेगी, जो आपकी नई पार्टी जो बनेगी एज ए डिफेंडेंट ऐड होगी, उसको जो है उस दिन जिस दिन सर्व, सम्मन सर्व होंगे कि भाई आपको एज अ पार्टी इम्प्लीड किया जा रहा है, उस दिन से जो है वह दिन उसका होगा जब जब लिमिटेशन जो है जहाँ पर का जहाँ तक का काउंट किया जाएगा। गाइज अब बात करते हैं हम रूल टेन ए के बारे में। गाइज टेन ए कहता है power of the court to request any pleader to address it, यानी कि कोर्ट के पास पावर है वह किसी भी प्लीडर को कह सकता है कि कोर्ट को वह एड्रेस करे। गाइज यह कहता है the court may in the discretion request any pleader to address it as to any interest which is likely to be affected by its decision on any matter in issue in any suit or proceeding if the party having an interest which is likely to be affected if not represented by any pleader. Guys basically कहता है अगर मान लो कोई केस है जिसमें कोई उसको प्लीडर रिप्रेजेंट नहीं कर रहा किसी पार्टी को और उसका इंटरेस्ट जो है इफेक्ट होगा, तो कोर्ट जो है किसी भी प्लीडर को कह सकता है कि भाई आप जो है इस केस को देखो और गाइज इस केस को आप जो है आगे कंडक्ट करो। तो guys 11 rule conduct of suit की बात करता है, कोर्ट में give the conduct of the suit to such person as it deems proper, यानी कोर्ट जो है सूट को कंडक्ट करने की परमिशन किसी को दे सकता है जिसको, जिससे, जिसका कोर्ट को लगेगा कि वह प्रॉपर पार्टी प्रॉपर है जो कि उस केस को प्रॉपरली कंडक्ट करेगा। गाइस अब ऑर्डर 1 का रूल जो 12 है वह बात करता है appearance of one of the several plaintiffs और डिफेंडेंट फॉर अदर्स। बेसिकली ये बात करता है कि मान लो अगर के कोई भी एक कई सारे प्लेंटिफ्स हैं डिफेंडेंट्स हैं, तो जो है एक ही आदमी जो है उनको जो है रिप्रेजेंट कर सकता है प्लेंटिफ्स और डिफेंडेंट्स के तरीके से। गाइज इसका सब रूल जो है रूल 12 का सब रूल 1 जो है वह कहता है where there are more plaintiffs than one, any one or more of them may be authorised by any other of them to appear, plead or act for such other in any proceeding and in like manner where there are more defendants than one, any one or more of them may be authorized by any other of them to appear, plead or act for such other in any proceeding. भाई बेसिकली ये बात करता है कि अगर मान लो जब ज़्यादा डिफेंडेंट्स हैं तो कोई भी आदमी, कोई भी एक जो प्लेंटिफ है वो उनके अपीयर, उनके बिहाफ पे अपीयर हो सकता है, प्लीड कर सकता है और डिफेंड कर, और जो है कोई भी आदमी जो है अगर मान लो डिफेंडेंट ज़्यादा है तो वो अपीयर हो सकता है उनके बिहाफ पे, प्लीड कर सकता है और डिफेंड कर सकता है केस को। गाइज इसमें जो सब रूल 2 है वह कहता है the authority shall be in writing signed by the party giving it and shall be filed in the court. Basically कहता है कि जो आदमी जो है रिप्रेजेंट करेगा, जिसको वह अथॉरिटी जो दी है वह जो है एक तो राइटिंग में होनी चाहिए और जो पार्टी की साइन की हुई होनी चाहिए, जो जिसको रिप्रेजेंट कर रहा है उसकी मतलब जिस जो जिस पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही है जो दूसरी पार्टी, तो उसके फेवर में अथॉरिटी जो है साइन करके दी होनी चाहिए पार्टी ने, और वो जो जो अथॉरिटी है वह कोर्ट में फाइल होनी चाहिए। गाइस अब इसका जो रूल थर्टीन है ऑर्डर वन का, हम उसकी बात करते हैं, वह बात करता है objection as to non joinder और मिस जॉइंडर, यानी कि ऑब्जेक्शन कब लेना है कि पार्टी का नॉन जॉइंडर है या मिस जॉइंडर है। तो गाइस बेसिकली ये कहता है all objections on the ground of non joinder और misjoinder of the parties shall be taken at the earliest. यानी कि ये कहता है कि जब भी जैसे ही आपको पता लगा, आपको जितना जल्दी से जल्दी हो सके आपको miss joinder of the parties या नॉन जॉइंडर का जो आपने जो डिफेंस लेना है या जो भी आपको मिस जॉइंडर ऑफ पार्टीज़ के बारे में ऑब्जेक्शन लेना है, वह बहुत जितना जितना जल्दी से जल्दी हो उतना जल्दी लेना है। और पॉसिबली कब लेना है, in all cases where issues are settled at और बिफोर सच सेटलमेंट, यानी कि कब से कब तक लेना है, जब तक ले लेना है जब तक कि इशू जो हैं सेटल हो गए या उसके सेटल होने से पहले। Basically settlement of issue generally क्या होता है, जब कोर्ट जो है इशू फ्रेम कर देता है, जब आपका पहले आपकी प्लीडिंग्स में क्या होता है गाइस, पहले सबसे पहले प्लेंट फाइल होती है, फिर रिटन स्टेटमेंट फाइल होती है, फिर उसके बाद जो है आपको अगर कोई आप जो है उसके फाइल होने के बाद में जो है फिर जो है इश्यूज़ की सेटलमेंट की बात आती है, तो कोर्ट जो है इशू फ्रेम करता है। तो उस इश्यूज़ के फ्रेम करने से पहले यानी इश्यूज़ के सेटल होने से पहले जो है आप जो है ऑब्जेक्शन जो है मिस जॉइंडर और नॉन जॉइंडर ऑफ पार्टीज़ की ले सकते हैं। और अगर और कब नहीं लेंगे, unless the ground of objection has subsequently arisen. अगर मान लो कोई ग्राउंड जो ऑब्जेक्शन लेने का बाद में अराइज हुआ है तब जो है आप उसकी बाद में भी ले सकते हैं। And any such objection not so taken shall be deemed to have been waived. और अगर मान लो आपने वह ऑब्जेक्शन कोई लेनी थी और आपने नहीं ली मिस जॉइंडर और नॉन जॉइंडर ऑफ पार्टी की, तो यह माना जाएगा कि आपने उसको वेव कर दिया है, आप नहीं चाहते उस ऑब्जेक्शन को लेना। तो गाइस यहाँ पर जो है ऑर्डर वन जो है कंप्लीट होता है। गाइस इसके अंदर हमने दो वीडियोस बनाए हैं, एक वीडियो का लिंक जो है हमने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और गाइज़ यही सब कुछ है ऑर्डर वन को लेकर। अगर आपको गाइज़ आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें गाइज़। धन्यवाद।